तो जय हिंद साथियों, मेरा यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। इस वीडियो में आप लोगों को बताने जा रहा हूँ ITBP tradesman भर्ती 2024 के जो नई वैकेंसी आप लोगों का नोटिफिकेशन आउट हुआ है, तो इसमें आप लोगों का एज लिमिट क्या लगेगा, कितना टोटल पोस्ट है, हर डिटेल के साथ आप लोग को समझाने वाला हूँ, तो ज़रूर लास्ट तक बने रहेगा। ट्रीटमेंट की बात करो देखिए Indo Tibetan border police force, ठीक है, जो आईटीबीपी जो कहा जाता है शॉर्ट नाम, ठीक है। और नेम ऑफ पोस्ट के बात करो तो देखिए आप लोगों का कांस्टेबल ट्रेडमैन का वैकेंसी है और इसमें आप लोगों का जो पोस्ट तीन प्रकार के पोस्ट है, ठीक है। एक नंबर देखिए सफाई कर्मी और गार्डनर और यहाँ पर देखिए बर्बर, ठीक है, तीन प्रकार के पोस्ट पर आप लोगों का ये भर्ती निकला है। तो कितना टोटल पोस्ट है, तो कुल पद के बात करो तो देखिए मेल फीमेल मिलाकर 143 वैकेंसी है। और सैलरी के बात करो तो देखिए सैलरी आप लोग को कितना मिलेगा, तो इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर उनसत्तर हज़ार एक सौ आप लोगों का सैलरी रहने वाला है। क्वेश्चन के बात करो तो देखिए आप ऑल इंडिया आप लोग जॉब कर सकते हैं। तो अप्लाई डेट के बात करो तो देखिए कब से अप्लाई शुरू हुआ है, तो अप्लाई डेट देखिए अट्ठाईस सात दो हज़ार चौबीस से, यानी कि जुलाई अट्ठाईस से आप लोग का अप्लाई शुरू हो चुका है। और इसका लास्ट डेट के बात करो तो देखिए छब्बीस आठ दो हज़ार चौबीस। और फॉर्म फिलअप के देखिए जो आप लोगों का फ़ी कितना है, तो जनरल, जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए आप लोगों का एक सौ रुपये आप लोगों का फॉर्म फ़ी लगेगा। और एससी एसटी के लिए इसमें आप लोगों का कोई शुल्क नहीं लगेगा फॉर्म फिलअप का, ठीक है। एज लिमिट के बात करें तो देखिए हाँ यहाँ पर 18 से 23 आप लोगों का ईयर रहने वाला है यहाँ पर गार्डनर के लिए, ठीक है, 18 से 23। और यहाँ पर 18 से 25 ईयर रहने वाला है कांस्टेबल बार्बर सफाई कर्मी के लिए। और देखिए सरकारी नियम के जैसे एस टी एस सी के लिए उन लोगों का पा-, पाँच साल का छूट मिलता है तो ज़रूर मिलेगा। तो देखते हैं टोटल पोस्ट कितना है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, आप लोगों को दिखाते हैं।
तो देखिए दोस्तों आप लोग का टोटल जो वैकेंसी कितना है, तो कांस्टेबल गार्डनर के लिए टोटल अड़तीस वैकेंसी है मेल फीमेल दोनों मिलाकर, और इन लोगों का दसवीं पास और टू ईयर का एक्सपीरियंस रहेंगे तो वो लोग अप्लाई कर सकते हैं। और कांस्टेबल बार्बर के लिए देखिए पाँच वैकेंसी है यहाँ पर मेल और फीमेल दोनों का। कांस्टेबल सफाई कर्मचारी की बात करो तो एक सौ एक वैकेंसी है और टेन पास इन लोगों के भी लगेगा। और तो कांस्टेबल ट्रेडमैन फिजिकल डिटेल्स, ठीक है, तो हाइट और मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट के लिए क्या लगेगा हाइट, तो देखिए कांस्टेबल सफाई और बार्बर के लिए पुरुष उम्मीदवार के जो लगेगा एक सौ सत्तर सेमी लगेगा और महिला है, महिला कैंडिडेट के लिए एक सौ सत्तावन सेमी हाइट लगेगा। उत्तर पूर्वी भारत के क्षेत्र के उम्मीदवार के पुरुष हैं तो उन लोग एक सौ पैंसठ सेमी और महिला है तो एक सौ पचपन सेमी रहेगा तो हो जाएगा। कांस्टेबल गार्डनर की बात करो तो देखिए पुरुष उम्मीदवार का एक सौ सड़सठ।
पॉइंट पाँच सेमी और महिला उम्मीदवार का देखिए एक सौ सत्तावन सेमी लगेगा। और रनिंग टेस्ट और लॉन्ग जंप की बात करो तो पुरुष कैंडिडेट के लिए 1.6 किलोमीटर दूरी को उन लोगों के लिए साढ़े सात मिनट में पूरा करना पड़ेगा। और लॉन्ग जंप की बात करो तो देखिए ग्यारह फीट और हाई जंप की बात करो तो साढ़े तीन फीट उन लोगों को देना पड़ेगा मेल कैंडिडेट के लिए। और फीमेल की बात करो तो फीमेल के लिए देखिए 800 मीटर चार मिनट पैंतालीस सेकंड में पूरा करना पड़ेगा। और लंबी कूद यानी कि लॉन्ग जंप में देखिए नौ फीट और ऊंची कूद जैसे हाई जंप के लिए तीन फीट देना पड़ेगा। सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहने वाला है तो पहला स्टेज वन में आप लोगों का फिजिकल टेस्ट यानी कि पीएटी, पीएसटी और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन क्वालिफाई करना पड़ेगा। उसके बाद सेकेंड स्टेज में अगर आप लोग पहुंचते हैं तो रिटन एग्जाम देना पड़ेगा एक सौ नंबर का, ठीक है, और वो आप लोग क्वालिफाई कर देंगे तो थर्ड स्टेप में आप लोग पहुंच जाएंगे। उसके बाद आप लोगों का मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। मेडिकल अगर आप लोग कंप्लीट हो जाता है उसके बाद ही आप लोग का मेरिट में नाम आएगा, तो सिलेक्शन जरूर हो जाएगा। तो, तो देखिए दोस्तों आप लोग का जो सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहने वाला है और आप लोग का रनिंग क्या रहने वाला है आप लोग का हर डिटेल के साथ बता दिया हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।